हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to C S C circle. तो आज हम डिस्कस करेंगे ये हमारा जो Vision I A S twenty twenty one का टेस्ट सीरीज चल रहा था, टेस्ट सीरीज नंबर ट्वेंटी, ठीक है। तो इसी का आज ये मतलब फोर्थ पार्ट है ये, इसको तो हम फोर्थ मतलब पार्ट फोर को हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ ये पच्चीस क्वेश्चन होंगे। और यार थोड़ा वॉइस में थोड़ी प्रॉब्लम है, वही नज़ला जुकाम थोड़ा सा हो रखा है, तो अगर कोई दिक्कत लगे तो थोड़ा सा मतलब मैनेज कर लेना आप लोग, ठीक है। दो तीन दिन तक ये मतलब रहेगा, हमें लग रहा है कि क्योंकि काढ़ा वाढ़ा तो मैं बहुत ज़्यादा पी रहा हूँ, लेकिन बट फिर भी थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा दिक्कत हो रही है, तो थोड़ा सा मैनेज कर लेना, ठीक है। अगर थोड़ी कम वॉइस आए तो आप लोग क्या करना कि थोड़ा सा आ, मतलब हेडफोन वगैरह लगा के इसको मैनेज कर लेना, ठीक है। और कोई दिक्कत आती है तो आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं, ठीक है। तो हम चलते हैं ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन नंबर पे। तो इसमें कहा गया है कि वर्धित ऊर्जा दक्षता संबंधी राष्ट्रीय मिशन के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी पहलों की परियोजना मतलब कौन सी पहलों की योजना बनाई गई है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि कार्य निष्पादन उपलब्धि और व्यापार यानी पैट की, और ऊर्जा दक्षता हेतु बाजार रूपांतरण यानी एम टी ई ई की, और जो ये ऊर्जा दक्षता वित्त पोषण मंच ई ई एफ पी है, ठीक है। और ये ऊर्जा दक्षता आर्थिक विकास रूपरेखा रूपरेखा मतलब फीड की बात की जा रही है, ठीक है। तो इसमें बताना है कि कौन से स्टेटमेंट सही है। तो देखो ये चार जो ये मतलब चारों ये दी गई हैं, जो पहले दी गई हैं, चारों योजनाओं की पहले दी गई हैं, तो चारों के चारों इसमें शामिल की गई हैं, ठीक है। और ये चलाया किसके अंतर्गत जा रहा है, तो ये जो national action plan on जो क्लाइमेट चेंज है, ठीक है, उसी के अंतर्गत ये चलाई जा रही हैं, ठीक है। तो हमारे ये सारे स्टेटमेंट सही हैं, तो हमारा इसका सी वाला ऑप्शन इसका सही है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सेवेंटी सेवन। तो इसमें कहा गया है कि भारत में प्राकृतिक गैस के उप उपभोग के संदर्भ में बताना है कि कौन सा हमारा स्टेटमेंट इसमें सही है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि भारत की अधिकांश एल एन जी का उपयोग शहरी गैस वितरण नेटवर्क द्वारा सी एन जी ईंधन और घरेलू जो पी एन जी घरेलू आवश्यकताओं के आवश्यकताओं के लिए किया जाता है, ठीक है। और सेकेंड है कि घरेलू गैस और आयातित पुनः जो गैसीकृत एल एन जी की हिस्सेदारी लगभग पचहत्तर से पच्चीस प्रतिशत के अनुपात में है। तो देखो ये जो घरो घरेलू गैस है, अगर इसकी परसेंटेज की बात करें तो ये अड़तालीस परसेंट है, ना कि पचहत्तर परसेंट, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट ये वाला, ठीक है। और ये जो आयातित जो पुनः गैसीकृत है यानी एल एन जी की जो बात की जा रही है, ये पच्चीस प्रतिशत नहीं है, ये आपको बावन प्रतिशत देखने को मिलेगी, ठीक है।
तो ये दोनों हमारे मतलब ये दोनों डाटा गलत हुए दिए हुए थे, तो तुम्हारा सेकेंड स्टेटमेंट गलत हो गया। और जो ये फर्स्ट में कहा गया है कि मतलब भारत की अधिकांश एल एन जी का उपयोग शहरी गैस वितरण नेटवर्क द्वारा सी एन जी ईंधन और पी एन जी घरेलू आवश्यकताओं के लिए किया जाता है, तो ये तो हमारा गलत स्टेटमेंट है, क्योंकि जो सी एन जी ईंधन का जो एल एन जी का उपयोग शहरी गैस वितरण नेटवर्क द्वारा तो कंपलसरी नहीं किया जाता। इसका उपयोग जो है आपको ईंधन के रूप में जो वाहनों में ईंधन होता है, ठीक है, उसमें सी एन जी का उपयोग किया जा रहा है, ठीक है। तो ये एल एन जी तो इसका नहीं करता है। और ये पी एन जी जो होता है तो पी एन जी का जो कि वाणिज्य में भी किया जाता है, घरेलू उपयोग में भी होता है और औद्योगिक उपयोग में भी होता है। तो ये भी हमारा स्टेटमेंट गलत है, तो दोनों स्टेटमेंट गलत हैं, तो हमारा इसका ऑप्शन सही है डी वाला, ठीक है, कोई भी स्टेटमेंट इसका सही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सेवेंटी एट क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया है कि हाल ही में आरंभ की गई मेरी सहेली पहल का उद्देश्य है, ठीक है। तो मेरी सहेली पहल क्या थी इसके बारे में बताना है। तो फर्स्ट है कि ए ऑप्शन हमारा दुर्व्यापार की शिकार महिलाओं का पुनर्वास एवं पुनर्एकीकरण, ठीक है। और सेकेंड है कि सार्वजनिक और निजी संस्थान निजी स्थानों और परिवार एवं समुदाय के भीतर कार्य स्थल पर हिंसा से प्रभावित महिलाओं को एकीकृत सहायता प्रदान करना। और सी है ऑप्शन हमारा संकटग्रस्त एवं किसी सामाजिक और आर्थिक सहायता के बिना रह रही महिलाओं के लिए आश्रय और भोजन वस्त्र की प्राथमिकता प्राथमिक आवश्यकताओं को पूरा करना, ठीक है। और आगे हमारा डी ऑप्शन है, इसमें कहा गया कि रेल यात्री रेल यात्रा करने वाली महिलाओं को सुरक्षा और संरक्षण प्रदान करना। तो देखो हमारा ये डी वाला ऑप्शन सही है, जो ये रेल यात्रा करती हैं महिलाएं, ठीक है, उन्हीं के लिए ये रेलवे मिनिस्ट्री के द्वारा चलाया गया है, ठीक है। तो ये मेरी सहेली पहल इसकी है, तो इसके अंतर्गत जो है महिलाओं को सुरक्षा दी जाएगी। इसमें जो तुम्हारे जी आर पी गार्ड्स होते हैं वो लोग इनकी मतलब सुरक्षा के लिए काम करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सेवेंटी नाइन। तो इसमें कहा गया कि हाल ही में उपराष्ट्रपति द्वारा अंतर्राष्ट्रीय शतावधानम कार्यक्रम को आभासी रूप में यानी वर्चुअल आरंभ किया गया है। तो भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में बताना है कि अवधानम का मतलब अर्थ क्या है, कि ये अवधानम शब्द का अर्थ क्या है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि भाषाई साहित्यिक दर्शन है, ठीक है, भाषाई साहित्यिक प्रदर्शन है। बी ऑप्शन है कि श्री कृष्ण देवराय द्वारा संस्कृत में रचित एक कृति है। और सी है कि संगम युग का लोक नाट्य यानी रंगमंच है और जैनों का धार्मिक अनुष्ठान है, ठीक है। तो इसका देखो अगर अवधानम की बात करें तो इसका शाब्दिक अर्थ होता है भाषाई साहित्यिक प्रदर्शन, ठीक है। तो हमारा ए वाला ऑप्शन सही हो गया। और ये जो तुम्हारे मॉडर्न आर्ट में अगर देखा जाए तो ये जो मॉडर्न इंडिया में ये तेलुगु और कन्नड़ कवियों के द्वारा इसे पुनर्जीवित किया गया है, तो इसीलिए ये न्यूज़ में था, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर अस्सी, तो इसमें बॉम्बे साइक्लोन के बारे में बताना है कि हमारा कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट है कि यह केवल उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में तीव्र से प्रचंड प्रचंड होने वाली चक्र होने वाला चक्रवात है, ठीक है। और सेकेंड है कि इसके आने के साथ ही वायुमंडलीय तापमान और वायुदाब गिर जाता है, ठीक है। तो देखो इसमें जो बात की जा रही है बॉम्बे बॉम्बे साइक्लोन के, तो ये उष्णकटिबंधीय में केवल नहीं आता, उष्ण और उपोष्ण दोनों में आता है, यानी ये मध्य अक्षांश में देखने को मिलता है गोलार्ध में, ठीक है। तो ये मतलब ये तो हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट। और ये जो वायुमंडलीय तापमान की बात की जा रही है कि इसके आने से वायुमंडलीय तापमान गिर जाता है, तो ये सही स्टेटमेंट है, ठीक है। क्योंकि इसमें क्या होता है कि एक्चुअली जब ये जो मतलब वायुमंडलीय तापमान गिरता इसलिए है क्योंकि ये मतलब जब चक्रवात आता है तो बहुत भारी मात्रा में बर्फबारी होती है, इसीलिए टेम्परेचर गिर जाता है वायुमंडल का, ठीक है। तो हमारा सेकेंड वाला स्टेटमेंट सही है, तो बी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है एटी वन, तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन से पर्यावरण में फॉर्मेल्डिहाइड की सांद्रता में वृद्धि के लिए उत्तरदायी हैं, ठीक है। तो फर्स्ट है कि लकड़ी की लकड़ी को चपटा करके बनाया गया उत्पाद और प्राकृतिक गैस, तंबाकू और कुछ सौंदर्य प्रसाधन और व्यक्तिगत उत्पाद और वॉलपेपर और पेंट, ठीक है। तो इनमें कौन सा मतलब जो फॉर्मेल्डिहाइड की मात्रा को बढ़ाता है ये बताना है, ठीक है। तो ये जो चारों के चारों मतलब पांचों उत्पाद हैं, ठीक है, ये सभी के सभी आपको देखने को मिलेंगे कि फॉर्मेल्डिहाइड की मात्रा बढ़ाते हैं, इनका जब प्रोडक्शन किया जाता है तो ये मात्रा बढ़ा ही देते हैं, ठीक है। तो सारे स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तो हमारा डी वाला ऑप्शन इसका सही है, ठीक है। नेक्स्ट है एटी टू, तो इसमें बायोचार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि ये जैव भार के ताप अपघटन से निर्मित होता है, यह अम्लीय मृदा की उर्वरता को बढ़ा सकता है और साथ ही कृषि उत्पादकता बढ़ाने में भी सहायता कर सकता है। और थर्ड है कि इसका उपयोग कार्बन जो प्रच्छादन के लिए किया जाता है और इस प्रकार यह जलवायु परिवर्तन के नियंत्रण में सहायता करता है। कार्बन प्रच्छादन मतलब उसका कंज्यूम कर लेता है, उसको मतलब रिजनरेट कर देता है, ठीक है, मतलब कम प्रोड्यूस होता है। तो ये मतलब जो कार्बन होता है उसको अपने अंदर सक कर लेता है ये, ठीक है। तो वायुमंडल में बहुत कम कार्बन रह जाता है, तो उसकी बात की जा रही है। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं क्योंकि ये जैव भार के ताप के अपघटन से निर्मित होता है और ये मतलब मृदा को सुधारने में भी काम होता है करता है, जो अम्लीय मृदा होती है, ठीक है, और कार्बन को भी सिंक करता है, तो जलवायु परिवर्तन को भी नियंत्रित करता है, ठीक है। तो ये जो ये बायोचार ये टेक्नोलॉजी है तो इसका इस्तेमाल किया जाता है इसके लिए, ठीक है। तो हमारा ये ए वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा तिरासी, तो इसमें वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत किसी पशु को हिंसक घोषित करने वाले प्रावधान के बारे में बताना है कि कौन सा हमारा स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट है, किसी भी वन्यजीव पशु को हिंसक घोषित करने का अंतिम प्राधिकार राज्य सरकार को है, ठीक है। सेकेंड है कि जब तक अधिसूचना लागू रहती है तब तक इस प्रकार के पशु को इस इस कानून की सूची फोर में शामिल किया, मतलब फिफ्थ में शामिल किया गया है, ठीक है। तो देखो जो ये बात की जा रही है, तो देखो हिंसक जो कोई पशु हिंसक हो जाता है तो हिंसक घोषित करने का जो अंतिम प्राधिकार होता है वो आ, मतलब केंद्र सरकार का होता है, ना कि राज्य सरकार का, ठीक है। तो ये तो हमारा गलत हो गया, क्योंकि जो आ, ये जो हमारी आ, जो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की सूची एक और अनुसूची एक और अनुसूची दो, ठीक है, अनुसूची एक और अनुसूची दो के भाग दो, ठीक है, ये इन तीनों को छोड़ के जितने भी पशु हैं उनको अहिंसक घोषित किया जा सकता है। लेकिन ये जो ये जो ये, ये मतलब जो संरक्षित दो सूचियां हैं फर्स्ट एंड सेकेंड, ठीक है, इनको छोड़ के, ठीक है, तो इसके लिए केंद्र सरकार करती है। और इसमें जो ये कहा गया है कि सेकेंड वाला स्टेटमेंट की सूची पाँच में इसको शामिल किया गया है, तो ये तो हमारा सही स्टेटमेंट है, ठीक है, इसे सूची पाँच में शामिल किया गया है तो हमारा ये सही है, तो हमारा बी वाला ऑप्शन सही हो जाता है, क्योंकि कोई भी पशु जो होते हैं जो ऐसे होते हैं इन्हें सूची पाँच में जो है पशुओं को रखा गया है, ठीक है, ज़्यादातर, ठीक है, जो ऐसे पशु हैं जो मतलब इसमें सम्मिलित किए गए हैं, ठीक है। और सूची जो सिक्स है उसमें पौधे रखे गए हैं। नेक्स्ट है हमारा चौरासी। तो इसमें कहा गया है कि एक स्वास्थ्य समस्या के रूप में दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र में काला आजार के उन्मूलन हेतु विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ नीति पहल नीति पहल की समय सीमा को अब दो हज़ार बीस से बढ़ाकर दो हज़ार तेईस कर दिया है। इस संदर्भ में काला आजार के संबंध में बताना है कि कौन सा हमारा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि लीशमैनिया प्रोटोजोआ परजीवी के कारण होता है, मतलब काला आजार को लीशमैनिया बोलते हैं, ठीक है। और सेकेंड है कि यह संदूषित जल और भोजन से फैलता है और इसकी मृत्यु दर बहुत उच्च होती है, ठीक है। तो देखो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही है, इसमें लीशमैनिया प्रोटोजोआ, ये लीशमैनिया जो है ये प्रोटोजोआ पर परजीवी द्वारा फैलता है। लेकिन ये सेकेंड स्टेटमेंट इसका गलत है, क्योंकि इसमें जो कहा गया है कि भोजन और संदूषित जल से फैलता है, तो नहीं, ऐसा नहीं है, ये सैंड फ्लाई होती है, ठीक है, बालू मक्खी होती उससे फैलता है, तो ये हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट। और इसकी मृत्यु दर उच्च होती है क्योंकि अगर तुरंत पता नहीं चलता है तो इसमें मृत्यु बहुत जल्दी हो जाती है, ठीक है। तो वन एंड थर्ड स्टेटमेंट इसका सही है, तो हमारा ऑप्शन सही हो गया सी वाला, ठीक है।
नेक्स्ट है एटी फाइव, तो इसमें कहा गया है कि जलवायु सुभेद्य मंच के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि यह गर्म होते पृथ्वी ग्रह के प्रति अत्यधिक सुभेद्य देशों की एक अंतर्राष्ट्रीय सहभागिता है, ठीक है। और सेकेंड है कि यह मंच वैश्विक जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए के साथ मिलकर काम करने के लिए सहभागी सरकारों के लिए उत्तर दक्षिण सहयोग मंच में कार्य करता है, ठीक है। तो देखो ये जो मंच है इसमें जो सुभेद्यता की बात की जा रही है, तो देखो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही है क्योंकि यह गर्म होते ही पृथ्वी ग्रह के प्रति अत्यधिक सुभेद्य देशों की एक अंतर्राष्ट्रीय मतलब ये देखने को मिलेगी सहभागिता है। इसमें टोटल अड़तालीस कंट्री देखने को मिलेंगे, ठीक है। सॉरी। और इसमें जो ये मंच की बात की जा रही है तो देखो ये जो उत्तर दक्षिण का मंच नहीं है, ये दक्षिण दक्षिण का मंच है, ठीक है। इसमें साउथ साउथ को रखा गया है, ठीक है। तो साउथ साउथ सहयोग को इसमें दिया जाता है। तो ये सेकेंड वाला स्टेटमेंट हमारा गलत है, फर्स्ट वाला हमारा सही है, ठीक है। तो हमारा ए वाला ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, तो इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा संरक्षित क्षेत्र ऊंची पहाड़ियों और घाटियों में नदी तटीय सघन वनों में फलने फूलने वाले भारतीय एल्क यानी एंगुल की उप प्रजातियों के संरक्षण के लिए सुविदित है, मतलब विख्यात है, ठीक है। तो इसमें अगर बात करें तो ए ऑप्शन है डचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान है, ताल छापर वन्य जीव अभ्यारण्य है, ठीक है। और बात करें तो मधुबलाई वन्य जीव अभ्यारण्य है, कान्हा वन्य जीव कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है। तो इसमें अगर बात की जाए तो इसमें ये दचीग्राम जो राष्ट्रीय उद्यान है ये जो आपको देखने को मिलेगा जम्मू कश्मीर में, ठीक है। वहीं पे ये मतलब हंगुल प्रजाति के ये जो हिरन होते हैं ये पाए जाते हैं, इनकी उप प्रजाति एल्क एल्क वहीं पे पाई जाती है, ठीक है। तो ये जम्मू कश्मीर में आपको देखने को मिलेगा। तो ये ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा एट्टी सेवन, तो इसमें कहा गया है कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या विशेषताओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि भारत में महाराष्ट्र सर्वाधिक आबादी वाला राज्य है जिसके बाद उत्तर प्रदेश है, ठीक है। सेकेंड है कि भारत में सभी राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों में के, केरल में लिंगानुपात सर्वाधिक है और पिछले दशक की तुलना में साक्षरता दर में प्रतिशत वृद्धि पुरुषों की तुलना में महिलाओं में अधिक थी, ठीक है। तो अगर बात करें तो देखो सर्वाधिक आबादी वाले बात देश मतलब भारत में सर्वाधिक आबादी की बात करें तो ये उत्तर प्रदेश में है, ना कि तुम्हारी महाराष्ट्र में। उत्तर प्रदेश में आपको उन्नीस पॉइंट नाइन्टी फाइव करोड़ देखने को मिलेगी आबादी। और इंडिया महाराष्ट्र की बात करें तो यहाँ पे अगर हम आबादी की बात करें तो लगभग देखने को मिलेगी यहाँ पे जो आबादी है ये ग्यारह करोड़ के करीब देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये बहुत कम है, तो सेकेंड पोजीशन पे लेकिन आता है महाराष्ट्र जनसंख्या में, ठीक है। और ये फर्स्ट वाला जो सेकेंड वाला स्टेटमेंट है ये हमारा सही है, क्योंकि जो सभी राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों में केरल में लिंगानुपात सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। यहाँ पे ये लिंगानुपात एक हज़ार अड़तालीस देखने को मिलेगा केरल में, ठीक है। उसके बाद पंडिचेरी का मतलब नाम आता है। थर्ड है कि पिछले दशक की तुलना में साक्षरता दर में प्रतिशत वृद्धि पुरुषों की तुलना में महिलाओं में हुई है, तो ये भी हमारा स्टेटमेंट सही है, क्योंकि पुरुषों की तुलना में पुरुषों की जो देखने को मिलेगी ये इकतीस प्रतिशत के लगभग जो वृद्धि देखने को मिली है, लेकिन अगर महिलाओं की बात करें तो लगभग ये उनचास प्रतिशत, ठीक है, उनचास प्रतिशत देखने को मिली है इसमें वृद्धि, ठीक है। तो हमारे दो और तीन स्टेटमेंट इसके सही हैं, तो हमारा बी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से कौन सी फ्लाई एश के अनुपयोग हैं, ठीक है। तो फर्स्ट है कि सड़क सड़क तटबंधों का निर्माण, मृदा अनुकूलन, मृदा अनुकूलक और सीमेंट ईंटें, सीमेंट की ईंटें, ठीक है। तो ये फ्लाई एश होता क्या है एक्चुअली में? एक्चुअली में ये होता है जो ये मतलब कोयला आधारित विद्युत संयंत्र होते हैं, इसमें ये कोयले का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। उसी का जो अवशेष निकलता है उसे फ्लाई एश कहते हैं। तो इसका निर्माण सड़क तटबंधों में किया जाता है, मृदा अनुकूलक में किया जाता है, सीमेंट ईंटों में भी किया जाता है। तो ये तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, ठीक है। तो हमारा ये डी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा एटी नाइन। तो इसमें कहा गया है कि नैनो उर्वरकों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि रासायनिक उर्वरक जहां प्रति रासायनिक उर्वरक जहां प्रति एकड़ में किलोग्राम में प्रयोग किया जाता है, वहीं नैनो उर्वरक उर्वरक की प्रति एकड़ केवल कुछ ग्राम की आवश्यकता होती है, ठीक है। सेकेंड है कि नैनो उर्वरक दीर्घ अवधि में धीरे धीरे और क्रमिक रूप से पोषक तत्वों की आपूर्ति करते हैं। तो देखो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, क्योंकि जो नैनो होते हैं, नैनो मतलब छोटा होता है, तो बहुत कम मात्रा में ज़रूरत पड़ती है किसी चीज़ की, इसीलिए ये ग्राम में आवश्यकता होती है उर्वरक की प्रति एकड़ में, ठीक है। और इसमें जो ये पोषक तत्व होते हैं वो क्रमिक रूप से मतलब एक धीरे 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 मतलब ये आ, मतलब पौधों को प्राप्त हो पाते हैं, ठीक है, एकदम नहीं प्राप्त होते हैं एक साथ, ठीक है। तो इसीलिए ये मतलब कम इनकी आवश्यकता होती है। तो इनका जो वायुमंडल में डिजोल्वेशन होता है वो बहुत कम हो जाता है और इसका ज़्यादा से ज़्यादा मतलब पौधे इसका इस्तेमाल कर पाते हैं, ठीक है, इसीलिए इसकी कम आवश्यकता होती है। तो दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, ठीक है। तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा नाइन्टी क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया कि पाल पल्सार के संदर्भ में बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो पल्सार तेज़ी से घूर्णन करते नाइट्रो मतलब पल्सार तेज़ी से घूर्णन करते न्यूट्रॉन तारे हैं जो रेडियो आवृत्ति वाले स्पंदनों का स्कंदन करते हैं, मतलब उसकी आवृत्ति जो होती है उसको आ, मतलब एब्जॉर्ब करते हैं, उसको मतलब आ, बात करें कि स्कंदन करना मतलब उसको गिनने की क्षमता जो होती है उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसकी पृथ्वी की तुलना में अधिक प्रबल चुंबकीय क्षेत्र होता है, ठीक है, और इसका गुरुत्वाकर्षण तरंगों का अध्ययन करने के लिए उपयोग किया जाता है, इसीलिए इसका इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि ये बहुत तेज़ी से मतलब घूर्णन करते हैं, ठीक है, तो ये बहुत तेज़ी से काम करते हैं, उसको किसी भी चीज़ को आ, मतलब रीडिंग करने में बहुत सहायता करते हैं, ये इस बारे में बात की जा रही है, ठीक है। तो देखो ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं, ये क्योंकि ये एक इनका काम ही है, ये गुरुत्वाकर्षण के अध्ययन में काम आते हैं, ठीक है, और पृथ्वी की तुलना में अधिक चुंबकीय क्षेत्र इनका होता है और स्पंदनों का स्कंदन करते हैं ये बहुत तेज़ी से, ठीक है। तो ये तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तो हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी वन। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से मिश्रित निर्वाह कृषि के क्या लाभ हैं, ठीक है। तो उत्पाद कृषि उत्पाद में व्यापक विविधता होती है, किसानों को मिश्रित मिश्रित कृषि की मतलब मिक्स फार्मिंग की पूर्ण जानकारी रखने की आवश्यकता नहीं होती है और किसानों को आय का स्थिर स्रोत प्रदान करती हैं। तो देखो आय का स्थिर स्रोत तो मिल जाता है क्योंकि जैसे अब जैसे धान और सरसों, जैसे गेहूं और सरसों को बो दिया एक में, ठीक है। अब क्या है, अगर गेहूं की फसल ख़राब हो गई तब भी सरसों हो जाएगी और सरसों की ख़राब हो गई तो गेहूं हो जाएगा, ठीक है। तो इससे मतलब इनको एक स्थिर आय प्राप्त होती है, ठीक है। और कृषि उत्पादों में व्यापक विविधता होती है, तो व्यापक विविधता देखने को मिलती है। और जो पोषक तत्व होते हैं वो सभी, ये दोनों जब मिक्स क्रॉपिंग होती है तो वो चीज़ें मतलब वो लोग एब्जॉर्ब कर लेते हैं। जैसे कोई गेहूं का पौधा जिसको न्यूट्रिएंट चाहिए तो उसने ले लिया और जो सरसों को चाहिए तो वो सरसों ने ले लिया, ठीक है। तो ऐसे वो पूरी जो न्यूट्रिएंट होता हो मतलब जो पोषक तत्व होते हैं उनका भी you utilise अच्छे से हो पाता है उसमें, ठीक है। लेकिन इसमें कहा गया है कि सेकेंड में कि पूर्ण जानकारी नहीं होनी चाहिए, तो नहीं, ये गलत है। इसकी पूर्ण जानकारी होगी तभी तो किसान मिश्रित कृषि कर पाएगा, मतलब मिक्स फार्मिंग कर पाएगा, ठीक है। तो इसकी जानकारी होनी चाहिए। तो एक और तीन स्टेटमेंट इसका सही है, तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा नाइन्टी टू। तो इसमें कहा है एल नीनो की घटना के दौरान निम्नलिखित में से कौन से परिलक्षित होते हैं। तो फर्स्ट है कि पूर्वी प्रशांत में अधिक उष्ण कटिबंधीय चक्रवात और हरिकेन, ठीक है, और भूमध्य रेखीय प्रशांत क्षेत्र में अभिसारित होने वाले पूर्व पूर्वाभिमुख सनमार्गी पवनों का सुदृढ़ीकरण और भूमध्य रेखा के साथ जो महासागरीय धाराओं का उत्क्रमण, ठीक है। तो इनकी बात की जा रही है। तो देखो अगर इनकी बात करें तो इसमें देखो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट तो हमारा सही है और थर्ड वाला भी सही है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो पूर्वी प्रशांत में अधिक उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं, जैसे हरिकेन हो गया और ये है, तो ये हरिकेन हो गया, ये अटलांटिक महासागर, मैक्सिको की खाड़ी और कैरेबियन सागर में ये देखने को मिलते हैं, ठीक है। <clears throat> सॉरी गाइस, थोड़ा सा गला दिक्कत कर रहा है, कोई नहीं, ठीक है। तो ये तो है। और भूमध्य से भूमध्य रेखा और महासागरीय धाराओं का ये उत्क्रमण करने से ही इनका मतलब ये बनते हैं, ठीक है। लेकिन ये कहा गया है कि पवन बीमामुखी पवनों का सुदृढ़ीकरण होता है तो नहीं, ये मतलब ये ट्रेड विंड जो होती हैं वहाँ पे कमज़ोर हो जाती हैं, इसी के कारण ये देखने को मिलती है घटना, ठीक है। तो एक और तीन स्टेटमेंट इसके सही हैं, तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है नाइन्टी थ्री, तो इसमें सागरी अधस्थल विस्तार के बारे में बताना है कि कौन सा हमारा स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट है कि सागरी अधस्थल विस्तार पिघले हुए बाह्य क्रोड में संवहन का परिणाम है, ठीक है। और सेकेंड है कि सागरी अधस्थल विस्तार केवल अपसारी प्लेटों की सीमाओं पर होता है। और थर्ड है कि तेजी से प्रसारित कटकों की तुलना में मंद गति से प्रसारित कटकों कटक लंबी और सकरी खड़ी चट्टानों का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो देखो ये जो सागरी अधस्थल विस्तार केवल अपसारी प्लेटें होती हैं, ठीक है। जैसे जो अटलांटिक महासागर में ये कटक देखने को मिलता है कि जैसे ये प्लेट है, ठीक है, तो ये इधर को भागेगी प्लेट और एक प्लेट इस तरफ को भागेगी और इधर जो ये क्षेत्र बचेगा यहाँ ज्वालामुखी होंगे, ठीक है, और यहीं पे ज्वालामुखी द्वीप बनेंगे, ठीक है। तो ये देखने को मिलता है, जैसे आइसलैंड जो देखने को मिलता है ये ज्वालामुखी एक द्वीप कंट्री है, ठीक है, ज्वालामुखी के द्वारा ही बना हुआ है। तो ये कटक होते हैं, कटक के बीच में ये मतलब ऊपर आते रहते हैं, तो उसके बारे में बात की जा रही है। तो हमारा सेकेंड स्टेटमेंट और थर्ड स्टेटमेंट दोनों सही हैं, क्योंकि तेज़ी से होगा तो उसमें उतनी ज़्यादा मतलब वो चीज़ें नहीं हो पाएंगी, और जब धीरे धीरे होता है तो क्या होता है कि वहाँ पे जब एक लेयर हटती है तो वहीं पास में फिर मतलब वो बढ़ जाती है उतनी, तो उतना फिर वहाँ ज्वालामुखी जम जाता है, तो ये एक ही श्रृंखला बन जाती है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन ये फर्स्ट वाला जो कहा गया तो ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि इसमें ये जो बाह्य क्रोड में नहीं होता, ये आपको जो क्रस्ट का पार्ट होता है इसमें लिथोस्फीयर होता है जो, ठीक है, उसमें ये मतलब संवहन धाराएं जो होती हैं उसी का परिणाम है ये, ठीक है। तो हमारा दो और तीन स्टेटमेंट इसका सही है, तो बी वाला ऑप्शन इसका सही है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा नाइन्टी फोर, तो इसमें विश्व खाद्य कार्यक्रम के संदर्भ में बताना है, ठीक है। तो यह खाद्य कृषि संगठन और प्रोजेक्ट कंसर्न इंटरनेशनल की एक पहल है, और डब्ल्यू ई पी जो मतलब विश्व खाद्य कार्यक्रम है, ठीक है, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के लिए संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देश वित्त को समर्पित और स्वतंत्र स्रोत है इसका, ठीक है। तो उसके बारे में बात की जा रही है। तो देखो इसका देखो कोई स्वतंत्र स्रोत नहीं है, जो ई पी एफ ओ है इसका जो गठन किया गया था उन्नीस सौ इकसठ में किया गया था, ठीक है, उन्नीस सौ इकसठ में किया गया था। और इसको जो फंड मिलता है ये आपको इसके लिए कोई स्वतंत्र संस्था नहीं है, इससे मतलब पूर्ण स्वैच्छिक अनुदान इसे प्राप्त होता है, कोई भी संगठन इसको अनुदान दे सकता है, ठीक है। और इसके द्वारा तो ये अनुदान दे सकता है और इसके द्वारा ग्लोबल जो global report of food crisis जारी की जाती है, ठीक है। तो ये तो हमारा गलत हो गया सेकेंड वाला, और फर्स्ट वाला भी गलत है, क्योंकि इसे जो ए एफ ओ जो है मतलब फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन और जो ये संयुक्त राष्ट्र महासभा यू एन जी ए जो है, ठीक है, उसके द्वारा बनाया गया था, ना कि इंटरनेशनल कंसर्न के द्वारा। तो ये दोनों स्टेटमेंट गलत हैं और ये इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि दो हज़ार बीस का जो शांति का नोबेल पुरस्कार इसी को दिया गया है, तभी ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट इसके गलत हैं, तो हमारा डी वाला ऑप्शन सही है इसका, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा पचानवे, तो इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। तो वितरण है और आर्द्र भूमि दिए हुए हैं, ठीक है। तो कार है तो जल प्लावित वन क्षेत्र है, बग बग भूमि है तो ये ऐसी आर्द्र भूमियाँ जिनमें पौधों के अपूर्ण अपघटन के कारण पीट का संचय होता है, ठीक है। और मार्सी, अगर मार्स की बात करें तो मार्स मतलब मृदा है, मार्स आर्द्र भूमि है, तो ऐसी आर्द्र भूमियाँ जिसमें काष्ठ युक्त युक्त पादप प्रजातियों के बजाय शाकीय पादप प्रजातियों की प्रधानता होती है, ठीक है। तो इसकी बात की जा रही है। तो देखो ये सारे जो स्टेटमेंट इसमें दिए हुए हैं, ठीक है, तो सारे के सारे स्टेटमेंट ये सुमेलित हैं क्योंकि इसमें कार जलप्लावित वन क्षेत्र होता है, बग ऐसी भूमि होती है जो अपूर्ण अपघटन के कारण पीट संचय का निर्माण होता है, और इसमें जो मार्सी जो आर्द्र भूमि होती है इसमें शाकीय प्रजातियों की प्रधानता होती है, ठीक है। तो तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तो हमारा डी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा नाइन्टी सिक्स, तो इसमें कहा गया कि भारत में डाई अमोनियम फास्फेट यानी डी ए पी और म्यूरेट ऑफ पोटास और यूरिया आधारित उर्वरकों के उर्वरकों के संदर्भ में यानी फर्टिलाइजर के संदर्भ में बताना है कि कौन सा हमारा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि भारत में यूरिया की तुलना में डी ए पी और म्यूरेट ऑफ पटा म्यूरेट ऑफ पोटास की म्यूरेट ऑफ पोटास फर्टिलाइजर की मांग अधिक है, ठीक है। और हमारा सेकेंड स्टेटमेंट है कि भारत में यूरिया और म्यूरेट ऑफ पोटास आधारित उर्वरकों का उत्पादन में आत्मनिर्भर है और भारत में रबी मौसम के दौरान यूरिया की खपत खरीफ फसल मौसम की तुलना में दोगुनी होती है। तो देखो ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि जितनी लगभग लगभग सेम ही ज़रूरत पड़ती है जो रबी और खरीफ में, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस का डाटा है, ठीक है। दो हज़ार उन्नीस के डाटा में जो जो खरीफ की फसल थी इसमें अगर बात की जाए खरीफ की फसल में तो एक सौ तिरपन मिलियन टन जो एक सौ मिलियन एक सौ तिरपन मिलियन टन फर्टिलाइज़र की आवश्यकता थी। और अगर रबी की मौसम की बात करें तो इसमें लगभग एक सौ चालीस मिलियन टन फर्टिलाइज़र की आवश्यकता थी। तो इसमें दोगुनी कहा गया है, तो ये गलत स्टेटमेंट है, ठीक है। और ये म्यूरेट ऑफ पोटास के लिए कहा गया है कि यूरिया और म्यूरेट ऑफ पोटास के लिए कि भारत आधारित उर्वरकों के लिए आत्मनिर्भर है, तो ये गलत है। देखो म्यूरेट ऑफ पोटास यानी पोटास जो है उसके उसका तो निर्यात हंड्रेड परसेंट निर्यात बाहर से किया जाता है इंडिया में, ठीक है। लेकिन ये जो यूरिया होती है इसका अस्सी प्रतिशत आत्मनिर्भरता के आधार पर बनाया जाता है और बीस परसेंट निर्यात किया जाता है, इसका भी है, ठीक है। तो ये भी हमारा स्टेटमेंट गलत हो गया। और भारत में जो ये कहा गया है कि डी ए पी और म्यूरेट म्यूरेट ऑफ पोटास की मांग अधिक है, तो ये गलत है।
यूरिया की मांग अधिक होती है क्योंकि नाइट्रोजन की कमी, भारत में जितनी भी भूमियां हैं उसमें नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है और ये डी ए पी और म्यूरेट ऑफ पोटास यानी फास्फोरस और पोटास मिलते हैं, ठीक है, वहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट इसमें हमारे गलत हैं, तो हमारा इसका डी वाला ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन। तो इसमें कहा गया है कि प्रमुख नौवहन नहरें हैं और संयोजित क्षेत्र हैं। तो कोरि कोरिंथ है, ये श्वेत और बाल्टिक सागर को जोड़ता है। कील है बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर को जोड़ता है। स्वेज नहर की बात करें तो भूमध्य सागर और फारस की खाड़ी को जोड़ता है। और पनामा की बात करें तो प्रशांत और अटलांटिक की बात की जा रही है, ठीक है। तो इसमें अगर हम बात करें तो पनामा नहर जो है तो ये आपको देखने को मिलेगी प्रशांत महासागर और कैरेबियन सागर को जोड़ती है, ना कि अटलांटिक को, ठीक है। तो हमारे ये गलत है। और सुएज नहर भूमध्य सागर और फारस की खाड़ी को जोड़ती है, तो ये सही है हमारा। और कील नहर है ये बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर को जोड़ती है। लेकिन कोरिंथ जो नहर है, ठीक है, ये ये श्वेत मतलब श्वेत सागर और बाल्टिक सागर को ना जोड़कर ये कोरिंथ खाड़ी और रजियन सागर जो है, ठीक है, उसको जोड़ता है। तो ये हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट। तो दो और तीन स्टेटमेंट हमारा मतलब सही है इसका। नहीं नहीं नहीं, ओ सॉरी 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 सॉरी, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया इसमें लग रहा है, इसमें थोड़ा सा गलती हो गई, सॉरी सॉरी, हम फिर से इसको डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। देखो इसमें जो ये कोरिंथ सागर, कोरिंथ नहर है, ये जोड़ती है तुम्हारा कोरिंथ खाड़ी से रजियन सागर को, ठीक है। तो ये हमारा गलत स्टेटमेंट है। और कील की बात करें तो ये बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर को जोड़ती है, तो ये हमारा सही वाला स्टेटमेंट है, ठीक है। और सुएज नहर, ये कि सुएज नहर की बात की जा रही है तो भूमध्य सागर और फारस की खाड़ी तो नहीं, ये फारस की खाड़ी नहीं, भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है, तो ये हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट। और पनामा नहर की बात करें तो प्रशांत महागर प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है, उसी की ये मतलब कैरेबियन सागर जो कैरेबियन खाड़ी है, ठीक है, उसके वहीं पे ये मतलब जोड़ती है इसको अटलांटिक में। तो ये दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, दो और चार, ठीक है। तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है ninety eight century plant, century plant, Soot Creek gas processing plant और ग्रेट प्लेंट सेंट्रीफ्यूज प्लांट निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो परमाणु ऊर्जा उत्पादक से, कार्बन अभिग्रहण और भंडारण से, सौर ऊर्जा उत्पादन उत्पादक और कोयला भंडारण और प्रसंस्करण से, ठीक है। तो इसकी अगर बात करें तो देखो ये हमारा, ये इसका स्टेटमेंट हमारा सही है जो इसमें कहा जा रहा है कार्बन अभिग्रहण और भंडारण की, ठीक है। तो हमारा बी वाला ऑप्शन इसका सही है क्योंकि century plant, Soot Creek gas processing plant और ये ग्रेन प्लेन सिनफ्यूल्स प्लांट जो होते हैं इसमें कार्बन का मतलब संग्रहण और भंडारण किया जाता है, ठीक है।
तो ये हमारा बी वाला ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट है नाइन्टी नाइन, आज का सेकेंड लास्ट। तो इसमें कहा गया है कि यह ओमी नदी के तट पर अधिवासित दक्षिण पश्चिमी इथियोपिया की एक स्थायी चरवाह जनजाति है, ठीक है। इसमें डोंगा के रूप में जानी जाने वाली लाठी युद्ध की प्राथमिकता वाली क्रूर संस्कृति प्रचलित है। होंठ छेदने और लिप प्लेन वाली संस्कृति की एक अन्य महत्वपूर्ण विशेषता है, ठीक है। तो किस जनजाति के बारे में ये बात की जा रही है? तो मसाई है, सूरी है, हेमर है या अगामी है, ठीक है। तो ये दो बी वाला ऑप्शन सही है, सूरी जनजाति है, जो सूरी नदी इथोपिया में सूरी नदी जो ओमे नदी है, ठीक है, उसी के पास ये देखने को अधिवासित मतलब अधिवासित है, ठीक है। तो ये अभी इथोपिया में नरसंहार हुआ था, वहाँ पे कई बहुत लोगों को मार दिया गया था, वहाँ की सरकार के द्वारा विद्रोह हुआ था उसके दबाने के लिए, इसी के लिए ये इथोपिया बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, तो इसको आप लोग थोड़ा सा मतलब ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा हंड्रेड तो क्वेश्चन नंबर आज का लास्ट। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति के लिए आवश्यक स्थितियां हैं? तो फर्स्ट है गर्म महासागरीय जल है, वायुमंडलीय स्थिरता है, विपरीत ताप वाली वायु राशियां हैं, मध्य क्षोभ मंडल में आर्द्रता है, ठीक है। तो इसमें बताना है कि कौन सा हमारा इसमें स्टेटमेंट सही है। तो देखो अगर इसकी बात करें तो देखो ये जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात की बात करें तो गर्म महासागरीय जल होना चाहिए, मतलब लगभग सत्ताईस डिग्री टेम्परेचर इसका होना चाहिए, ठीक है। और मध्य क्षोभ मंडल में आर्द्रता की स्थितियां होनी चाहिए। और यहाँ पे देखो स्थिर वायुमंडल नहीं होता, अस्थिर वायुमंडल देखने को मिलता है। और विपरीत ताप वायु राशियों की बात करें तो ये देखो विपरीत वायु ताप राशियाँ नहीं होती, इसमें पूर्व विद्यमान विक्षोभ होता है, ठीक है। तो और इसके साथ साथ मध्य जो भूमध्य रेखा होती है उससे पाँच डिग्री अक्षांश दूरी होनी चाहिए इसकी, और लो वर्टिकल विंड शियर होती है इसमें, ठीक है। तो ये हमारा गलत स्टेटमेंट है, दोनों दो और तीन और एक और चार सही है हमारा, ठीक है। तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही होगा। और ये स्थिर वायुमंडल और विपरीत ताप वाली वायु राशियाँ ये आपको देखने को मिलेंगी जो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात होता है उसकी विशेषताएं देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो हमारे ये हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट हो गए आज हैं, मतलब दो दिन में हम लोगों ने चार वीडियो में इसको डिस्कस कर लिया है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को वीडियो अगर अच्छा अच्छा लगे तो इसको थोड़ा सा लाइक वाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों दोस्तों को शेयर वेयर कर दीजिए थोड़ा सा, ताकि जिनको चीज़ें नहीं उपलब्ध हैं उनको भी उपलब्ध हो जाए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।